Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम वरदान है। आज मैं थाईलैंड के बारे में आपको थोड़ी अपडेट देने आया हूँ। आने वाले टाइम में मैं थाईलैंड जाने वाला हूँ घूमने के लिए, तो उसके रिगार्डिंग थोड़ी सी अपडेट है मेरे पास, तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप अगर फर्दर कभी घूमने के लिए वहाँ पे जाओ इस टाइम में तो आपके किसी वह काम आ सके, आपकी हेल्प हो सके उसके लिए। आपने सुना होगा कि एक S H A plus plus hotel के लिए और R T P C R test के लिए जैसे ही हम वहाँ पे घूमने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे पहले first day R T P C R test और fifth day R T P C R, और पहले दिन S H A plus plus hotel में आपको रहना पड़ता है, वहाँ पे क्वारंटाइन करना पड़ता है जब तक आपकी फर्स्ट डे की रिपोर्ट नेगेटिव नहीं आ जाती तब तक आपको वहीं पे रहना पड़ता है। और फिर उसके बाद आपकी अगर रिपोर्ट नेगेटिव आ जाती है तो फिर आप वहाँ से निकल कर घूम सकते हैं, S H A plus plus hotel को आप छोड़ सकते हैं। फिर इसी तरह फिफ्थ डे अगर आप थाईलैंड के अंदर हो तो आपको फिर से R T P C R test करवाना पड़ेगा और फिफ्थ डे आपको S H A plus plus hotel को दोबारा बुक करवाना पड़ेगा। पर अब एक न्यू अपडेट आई है, वहाँ की गवर्नमेंट ने ऑफिशियली अनाउंस किया है कि जो फिफ्थ डे वहाँ पे S H A plus plus hotel आपको बुक करवाना पड़ता था और फिफ्थ डे आपको R T P C R जो करवाना पड़ता था तो उसको यहाँ पे ड्रॉप कर दिया गया है, उसको यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है। आने वाले टाइम में जो अब ये टाइम चल रहा है कोरोना के बाद जो टूरिज़्म ओपन हुआ है, इसके कारण वहाँ पे टूरिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा आए, इसलिए फिफ्थ डे को इन्होंने S H A plus plus hotel को बुक करवाना और R T P C R जो मैंडेटरी था फिफ्थ डे के लिए उसको ख़त्म कर दिया गया है। ये दोबारा से वैसे ही ट्रैवल को ओपन कर रहे हैं, धीरे धीरे रिस्ट्रिक्शन हटा रहे हैं, जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे वो रिस्ट्रिक्शन हटाते जा रहे हैं। और इससे हमारे पैसों की भी बचत हुई है। जैसे कि पहले हम थाईलैंड पास अप्लाई करते थे तो वहाँ पे फर्स्ट और फिफ्थ डे के लिए S H A plus plus hotel और R T P C R test करवाना मैंडेटरी होता था। अब सिर्फ फर्स्ट डे जिस दिन आप वहाँ पे पहुँचते हो, अराइवल डेट होती है आपकी, उस दिन के लिए आपको सिर्फ S H A plus plus hotel आपको बुक करवाना है और R T P C R book करवाना है। और यह इसलिए किया गया है, थाईलैंड गवर्नमेंट अपने टूरिज़्म को बढ़ावा दे रही है दोबारा से। वैसे ही जैसे पहले वहाँ पे बहुत सारे लोग घूमने जाया करते थे, वैसे ही अब दोबारा वह इस टूरिज़्म को दोबारा से बढ़ावा देने के लिए उन ये एक एक करके जो है रिस्ट्रिक्शन वो हटाते जा रहे हैं। और इससे क्या होगा कि आने वाले टाइम में जो हमारे इंडियंस भाई हैं और भी जो वहाँ पे थाईलैंड घूमने जाना पसंद करते हैं, वह दोबारा से वहाँ पे जाएंगे। जैसे जैसे रिस्ट्रिक्शन ख़त्म होती जा रही है वहाँ पे टूरिज़्म और बढ़ेगा और वहाँ पे टूरिस्ट की संख्या जो है वो बहुत बढ़ती जाएगी। जैसे पहले वहाँ पे बहुत सारे लोग घूमने जाया करते थे और अब ये जो फ़्लाइट्स हमारी पहले जैसे जाया करती थी उसकी भी टिकट अब नॉर्मल होनी शुरू हो गई है। एयर बबल जो प्रोग्राम इन्होंने शुरू किया है दोबारा से शुरू हो गया है, जिससे कि जैसे पहले फ़्लाइट्स वहाँ पे जाया करती थी नॉर्मल, वैसे ही ये दोबारा शुरू कर रहे हैं। चीपेस्ट रेट पे हमें फ़्लाइट्स अवेलेबल मिलेंगी आने वाले कुछ समय में। तो आने वाले टाइम में मैं भी वहाँ पे जाऊँगा। अभी मैंने टिकट बुक नहीं करवाई है, बट मेरा थाईलैंड और Singapore का वीज़ा आ चुका है, तो मैं आने वाले टाइम में वहाँ पे घूमने जा रहा हूँ। हम बात कर लेते हैं कि अगर पर्सन जो RT-PCR test करवा रहा है अगर वो पॉजिटिव आ जाए तो उसका क्या असर पड़ेगा। अगर वहाँ पे कोई पर्सन पॉजिटिव आ जाता है तो उसको वहाँ पे क्वारंटीन करना पड़ेगा या हॉस्पिटल में भी ले जाया जा सकता है। वैसे भी कहीं पे भी international travel करना हो तो इंश्योरेंस मस्ट होता है, बट पहले जब ये कोरोना का टाइम चल रहा था तो थाई गवर्नमेंट ने fifty thousand U S D U S dollar का जो था इंश्योरेंस मैंडेटरी करवा रखा था, जिसमें कोविड नाइन्टीन भी कवर हो सके। बट अब थाईलैंड गवर्नमेंट ने इसे कम करके twenty thousand U S D U S dollar कर दिया है। यह भी एक अच्छी खबर है। जो रिस्ट्रिक्शन ये है धीरे धीरे हटाती जा रही है, वैसे वैसे टूरिज़्म को बढ़ावा मिलता जा रहा है। तो अब मैंने आपको सारा बता दिया है कि S H A plus plus hotel के बारे में भी आपको बता दिया। अब फर्स्ट डे के लिए ही S H A plus plus hotel book करवाना है और RT-PCR भी फर्स्ट डे के लिए ही सिर्फ बुक करवाना है। जैसे जैसे अदर कंट्रीज़ भी, बहुत सारी कंट्रीज़ जो टूरिज़्म अपना ओपन कर रही हैं, ऐसे ही धीरे धीरे हर जगह टूरिज़्म है जो वो ओपन होता जा रहा है। जो कि बहुत सारे जो अपनी कंट्रीज़ हैं जो सिर्फ टूरिज़्म पे ही डिपेंड है, तो उनको इस तरह रिस्ट्रिक्शन हटा के ही काम करना पड़ेगा, क्योंकि अब कोविड नाइन्टीन धीरे धीरे जो है वो ख़त्म होता जा रहा है, जो कि न्यूज़ में भी चल रहा है आजकल। केस वगैरह बहुत सारे कम आ रहे हैं। इसकी वजह से जो टूरिज़्म है वो आने वाले टाइम में बहुत बढ़ जाएगा। बहुत सारे लोग पहले की तरह नॉर्मल घूमने जा सकेंगे। और अगली न्यूज़ जो आ रही है वो दुबई से आ रही है। अगली वीडियो जो आएगी वो दुबई से रिलेटेड आएगी। दुबई में भी बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन है जो वो हटा दी जा चुकी हैं, उसके बारे में भी मेरे पास अपडेट है, तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक मेरे चैनल पर बने रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो थोड़ी बहुत सपोर्टेड लगी हो तो आपको इसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आगे शेयर कर दीजिएगा। Thank you.